नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, दिवाली का उत्सव मुख्य रूप से पाँच दिनों तक बड़े ही धूमधाम से मनाया जाता है। इस पर्व की शुरुआत धनतेरस के दिन से हो जाती है और ये भाई दूज के दिन ही समाप्त होता है। इस पांच दिनों में धनतेरस सबसे पहले आता है, इसलिए इसका विशेष महत्व है। ऐसी मान्यता है कि इस दिन से ही प्रकाश के उत्सव का आरंभ हो जाता है और इसी वजह से इस दिन कई ऐसी वस्तुओं के उपाय आजमाने की सलाह दी जाती है जिनसे आपके घर में समृद्धि बनी रहे। ऐसे ही उपायों में से एक है धनतेरस के दिन घर के मुख्य द्वार को सजाना। जो व्यक्ति धनतेरस के दिन मुख्य द्वार पर कुछ विशेष चीजें रखता है, उसके घरों में सदैव सुख समृद्धि बनी रहती है और धन की वर्षा होती रहती है। तो चलिए आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप घर के मुख्य द्वार पर क्या-क्या चीजें लगा सकते हैं। तो चलिए जानते हैं। नंबर एक, माता लक्ष्मी के चरण। दोस्तों, धनतेरस के दिन यदि आप मुख्य द्वार पर माता लक्ष्मी के चरण रखती हैं या रखते हैं तो इससे घर के भीतर लक्ष्मी जी का आगमन होता है। मुख्य प्रवेश द्वार के बाईं तरफ लक्ष्मी जी के चरण लगाएं और इस प्रकार लगाएं कि चरण बाहर से भीतर की तरफ आ रहे हों, यानी कि आपके घर के अंदर आ रहे हों। दरअसल ये लक्ष्मी माता के प्रवेश की ओर का संकेत करते हैं। धनतेरस को मुख्य रूप से लक्ष्मी के आगमन का दिन माना जाता है, इसलिए ये चिन्ह आपके घर के लिए शुभ माने जाते हैं। नंबर दो, मुख्य द्वार पर बंधन वार लगाएं। दोस्तों, धनतेरस के दिन घर के मुख्य द्वार की अच्छी तरह से सफाई करें और ताजे फूलों तथा पत्तों से बंधन वार लगाएं। यदि आप बंधन वार के लिए आम और अशोक के पत्तों का इस्तेमाल करेंगे या करेंगी तो ये आपके लिए मुख्य रूप से फलदायी होंगे। ऐसी मान्यता है कि आम के पत्ते माता लक्ष्मी को अति प्रिय हैं और मुख्य द्वार पर इन चीजों का लगना घर में माँ लक्ष्मी का आगमन होता है, इसलिए आप ये कार्य जरूर करें। नंबर तीन, मुख्य द्वार पर घी का दिया जलाएं। दोस्तों, धनतेरस के दिन ही दिवाली का पर्व शुरू हो जाता है, इसलिए आपको इस दिन मुख्य रूप से मुख्य द्वार पर घी का दीपक जलाकर रखना चाहिए। इस प्रवेश द्वार के ठीक बाएं तरफ इसे रखें। दिया मुख्य द्वार के बाहर की तरफ रखें और घर में प्रवेश करते समय प्रत्येक सदस्य को इसके दर्शन करने चाहिए। सुनिश्चित करें कि खुले स्थान बिल्कुल भी बंधित ना हो। ये ऊर्जा को बांध कर रखते हैं, इसलिए अपने द्वारों को खुला रखें। तो दोस्तों, ये थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ मेरी ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलूंगी एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।